तो फ्रेंट्स, वेलकम टू मैंटेक चनल, आज हम बात करने वाले हैं, कुर्जा ग्लोबल लिम्टेट के बारे में, जो की स्यार बहुत बड़ा पेनिक स्यार था, मतलब इसका प्राइस वान रूपीज, टू रूपीज आस पास था, और इसका देखिए, अभी ये वान मन मे देखिए, अभी जस्ट ये, 20 रूपीज अभी करेंडली चला गया, तो अज जानेंगे इसका next target क्या रहेगा, next level क्या रहेगा, इसका सारे details, अज हम लोग बताएंगे, इस भीडो पे, तो भीडो का इन तक बने रहो जानने के लिए, इसका next target क्या रहेगा, next level क्या रहेग ये के अभी 1 रूपीज, 2 रूपीज अंदर था, ये देखिए, ये चला गया था, 7 रूपीज आसपास, ठीक है, यहां पर देखिए, यहां पर देखिए, 8 रूपीज, ये देखिए, मैं आपको दिखाता हूं, 1 year, 1 year में था 7 रूपीज देखिए, all time high देखिए, मैं 10 रूपीज आसपास भूम रहा था, और ये देखिए, ये इस महिना, डिसंबर महिने, देखिए, 9 रूपीज देखिए, 8, 8 से, यहां पर, यहां से स्यार भागने की कोशिस किया है, 9 रूपीज, ये देखिए, ये दोड़ा है, इधर से, 7 रूपीज से डारेक लिए, और स्यार भागने की, मतलब ये नहीं कर रहा है, ये देखिए, चलागा है, 20.87 रूपीज ये, आज, फ्राइड़ के दिन, ये गया है, और इसका देखिए, नेक्स टार्गेट के रहेगा, मैं आपको दिखाता हूँ, यहां पर देखिए, वान डेकर चार्ट पे, वान डेकर देखिए, ये इस पोजिशन से देखिए, 8.85, यहां से 8.12, आर तरग से ये, इसमें तोड़ा ब्रेक आउट हुआ है, यहां से थोड़ा ब्रेक आउट हुआ है, ये कस्तिन, 20.20 को, 20.12, मतलब डेसंबर 20 को ये, थोड़ा गीरा, और फिर देखिए, ओपवर सार्किट, इ अगर ये ब्रेक करता है, इसका देखिए, अल्टेम हाई है, ये अल्टेम हाई ही गया है, देखिए, यहां से अल्टेम है, ये कभी इतना नहीं गया था, तो देखिए, यहां से, ये अगर बांस बैक करता है, तो इसका, ये बाला देखिए, 1B का चाट, मैं आपको दिखा रुपीज आसपास देखने को मिल सकता है, यह तो यह वाला पोजिशन, यह जो पिछला प्रेकोड किया था, 12, देखिए और यह यहां से बांस बैक करता है, अगर अपर चलता है तो यह मंडे के दिन फिर देखिया आपको कितना रुपीज यह दिया देगा, आपको रेटन, 19 80 पेसे आसपास ही आपको रेटन देगा, मंडे को, 20.96 to 21.96 आसपास ही आपको मंडे तेजी देखने को मिल सकता है, अगर यहां से यह उपर के बांस बैक करता है, अगर नीचे बांस बैक करता है तो नीचे यह गिरेगा फिर से, और अगर ऐसा इसमें गिरावाट हो गया त यहां तक भी यह आ सकता है, क्योंकि इसमें कुछ अभी सियार में कुछ भरसा नहीं है, मतलब अभी सियार गिर वे सकता है, तो इसको देखके समझ के इसको खरी सकते हो आप, सियार तो बहुत अच्छा है क्योंकि अभी इलेक्ट्री के उपर इभी सेक्टर के पर यह काम कर यह 6 देखे में आपको रिटण दिया है 167 परसेंट अर 13 रुपी यह रीटण दिया है वनए यह में अलिए यह अल्टम का देखिए यहां पर यहां पर बोला 1392 राटम है यह मैं माहारा है 19.31 परेशे यहां पर देखिए यह कि यहांसी दिखिए इसका दोर रेंज गाया है 2.75, 20.75, 20.75, 5.07 लो है 52, है 20.75 यहांपे, पर अबर लेबल क्या बोल रहा है, पर अबर लेबल अरवन बोल है 2075, 2075, यहांपे 2075, यहांपी इसकी के बिते हांदे, और इसकी दिखा बातो है 2075, यह रूखाय है, रूखाय है, रूखाय है, जासाज़िते हो से ध्रीटाय हुआ, पर जासे होंड़ुत, TWO बाटन बातो है 25ч सब्सक्राइब हर साल इसका revenue में ग्रोध देखने को मिल रहा है यह थोड़ा गीरा है 20 से 21 तक बाकी देखिए धिरे-धिरे यह आपको ग्रोध देखने को मिल रहा है यहां से यहां पर देखिए यहां पर 31.97 है आपको प्रमोटर 0.01 है दी आईस और यहां से पॉब्लिक 68 में 0 टू होल्ड करके बैठे हैं कम्पणी के बारे में जानते हैं देखिए इधर क्या बोले कम्पणी के बारे उर्जाग ग्लोबाल लिमिटर इस दा एंगेज इन पावर जनेर energy to utility government and commercial customer the company also engage in the various activity like manufacturing and the trading of the crystalline photovoltaic PV modules develop and the invest in the PV based solar power plant solar power plant solar power plant में यह करता है invest बोल रहा है डिवर स्पर जनेरेशन सर्विशस जनेरेशन सर्विशस इन फिल्ट अप दो हैड्रो थर्मल पावर में यह जनेरेटर भी बनाता है प्रोमोटर दो यूज़ अरजी और इस प्रोडक्शन फोहदेट शोलर अरजी फोड़क्ट अंफेक्ट अफ्टर सेल सर्विशस द प्रोड़क्ट रंच वह दगर्ज शोलर श्टीट लाइट, शोलर वाटर, इस अच्टर लेटन, पोटेबल लाइट, शोलर पैनल, शोलर बेट्टी चार्जर एंड और सोलर को कर यह सारे बहुत सारे सोलर का काम यह करता है कंपनी बनाता है फ्रेंस देखिए मैं एनसी के साइड पर हूं यहां पर आपको फोता चल जाएगा यहां पर देखिए आपका ओर्जा ग्लोबाल 20.75 पे क्लोजिंग दिया है 0.95 रुपीज आपको तेजी देखने को मिला 4.80 रुपीज के अंदर देखिए फेस वेल्यू देखिए 1 रुपीज है कितना वोल्यूम ट्रेड हुआ है देखिए 4,90,917 वोल्यूम ट्रेड हुआ है ट्रेड वेल्यू निकल क्या रह है 1001.87 लाग, फ्रीफोड मार्केट के अब 715, 52 हाय है 20.75 लो है 5.10 डेलिवरी कॉंटेटेटी देखिए 4,90,917 है और जो भी पॉसेंटेज के सबसे 100% का डेलिवरी में तो जितना भी माल उठाए गया है फ्राइड के दिन सारे इसमें डेलिवरी में उठाए गया है तो कंप इसका पैस बहुत अच्छा जाने वाला है क्योंकि अभी 21,20 कर क्लोस कर लेगा 21,75 है तो आपको 25 रुप्रिया आज पास यह आपको देखने को मिल सकता है next कुछ दिनों में तो CR अभी होल करके आप स्ट्रेक सकते हो आगे आपको बहुत यह मुनाफ़ा रिटन करके देगा तो चलोर आपके आपको बहुत अबाए